So hello everyone, just a small video. और इस वीडियो में मैंने आपको ये बताया है कि आप Google Cloud की तरफ से बहुत अच्छे अच्छे गुडीज और स्वैग्स कैसे क्लेम कर सकते हो और उसके लिए आपको कुछ पे नहीं करना पड़ेगा। उसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, उसके लिए आपको सिर्फ छोटे छोटे टास्क परफॉर्म करने पड़ेंगे जो कि बहुत ज़्यादा ईजी है, कोई भी कर सकता है। और इस पर कौन एनरोल कर सकता है, इस पर या तो अगर आप स्टूडेंट हो या फिर वर्किंग प्रोफेशनल हो, आप कोई भी हो, इस पर कोई भी इंसान रजिस्टर कर सकता है और टास्क को परफॉर्म कर सकता है। और जितने टास्क आप परफॉर्म करोगे उतने आपको पॉइंट्स मिलेंगे और जितने पॉइंट्स मिलेंगे उस पॉइंट्स के हिसाब से उतनी अच्छी गुडीज आपको मिलेंगी, ठीक है। तो आज से उसके लिए यहाँ पर रजिस्ट्रेशन स्टार्ट है और अब मैं आपको ये दिखाने वाला हूँ कि रजिस्ट्रेशन करना कैसे है, ठीक है। तो सबसे पहले आपको इस लिंक पे आ जाना है और ये लिंक मैंने आपको डिस्क्रिप्शन पे दे रखी है, ठीक है। तो आपको उस लिंक पे आ जाना है। उसके बाद आपके पास ये वेब पेज खुलेगा। तो इस वेब पेज पे आने के बाद यहाँ पर आपको अपना ईमेल डालना है। मैंने यहाँ पर अपना ईमेल डाल लिया और उसके बाद यहाँ पर जब आप नेक्स्ट पे क्लिक करोगे तो नेक्स्ट पे क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपके पास टर्म्स एंड कंडीशंस आ जाएंगे, आपको इसको एक्सेप्ट करना है, ठीक है। नेक्स्ट करते हैं और नेक्स्ट पे क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको फिर से अपना ईमेल आईडी जो है वो कंफर्म करना है। तो यहाँ पर मैं फिर से अपनी ईमेल आईडी डाल लेता हूँ। आपको यहाँ पर ध्यान रखना है कि आप जब यहाँ पर ईमेल आईडी अपनी डाल रहे हो तो यहाँ पर कोई एक टाइपो ना हो, ठीक है। आपको यहाँ पर इसे क्रॉस चेक कर लेना है। नेक्स्ट स्टेप ये है कि यहाँ पर आपको अपना नाम डालना है। तो यहाँ पर मैं अपना नाम डाल लेता हूँ, फिर जेंडर और उसके बाद यहाँ पर कंट्री। यहाँ पर आपको स्टूडेंट पे सेलेक्ट कर लेना है या फिर अगर आप वर्किंग प्रोफेशनल हो तो आप यहाँ पर वर्किंग पे क्लिक करोगे या फिर कुछ और, ठीक है। तो आपको यहाँ पर इस रेफरल कोड को डालना है, ठीक है। ये रेफरल कोड मैंने आपको डिस्क्रिप्शन पे भी दिया हुआ है, मैं यहाँ पर इस रेफरल कोड को डाल दूंगा, ठीक है। एज it is जैसा आपको दिया हुआ है वैसा का वैसा ही, चेंजेस यहाँ पर आपको नहीं करने हैं, ठीक है। और ईयर ऑफ ग्रेजुएशन, आप कब ग्रेजुएट होगे ये आपको करना है। उसके बाद यहाँ पर आपको एक सेक्शन दिख रहा होगा, do you have an account on Google Cloud skill boost. तो जैसे ही मैं यहाँ पर क्लिक करूंगा, यहाँ पर क्लिक करने के बाद मेरे पास कुछ ऐसा पेज खुलेगा। तो यहाँ पर मेरे पास दिख रहा है साइन इन, तो यहाँ पर सिंपली मैं साइन इन करूंगा और साइन इन करने के बाद यहाँ पर लिख रहा है साइन इन विद गूगल, ठीक है। मैं साइन इन विद गूगल करूंगा और जिस अकाउंट को मैंने यहाँ पर डाला था, ठीक है, अपने ईमेल में, उसी अकाउंट से मैं अपना Google Cloud भी अकाउंट बनाने वाला हूँ, ठीक है। तो यहाँ पर मैंने Google Cloud अकाउंट भी बना लिया। ओके, तो मैंने यहाँ पर इस चीज़ को ओपन कर लिया। अभी इसके बाद क्या करना है, इसके बाद आपको यहाँ पर दिख रहा होगा जीरो पॉइंट्स, ठीक है। यहाँ पर आपके पॉइंट दिख रहे हैं आपको। तो यहाँ पर लिखा हुआ है your profile is not public, तो आपको इस प्रोफाइल को पब्लिक बनाना है। तो यहाँ पर आप सिंपली क्लिक करोगे मेक प्रोफाइल पब्लिक पे, यहाँ पर भी। इसके बाद हमारा जो प्रोफाइल है वो पब्लिक, पब्लिक बन जाएगा, ठीक है। और पब्लिक प्रोफाइल को बनाने के बाद यहाँ पर आपके पास जो आईडी यहाँ पर दिख रही है आपको, अब यहाँ पर आपको जो कुछ भी दिख रहा है ये आपकी Google Cloud की जो आईडी है वो है। इसको आपको कॉपी करना है। यहाँ पर कॉपी करने के बाद, और क्योंकि अब आपके पास अकाउंट आ चुका है तो यहाँ पर आप क्लिक करोगे yes I already have an account, ठीक है। नेक्स्ट पे क्लिक करोगे और उसके बाद यहाँ पर आपको इस यूआरएल को पेस्ट करना है। तो यहाँ पर मैं इस चीज़ को यहाँ पर पेस्ट कर देता हूँ, ठीक है।
यहाँ पर आपको दिख भी रहा होगा, यहाँ पर एक सैंपल आईडी आपको दिख रही है। उसके बाद हम यहाँ पर नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे और नेक्स्ट पे क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको क्लिक करना है आई एक्नॉलेज पे। यहाँ पर भी नेक्स्ट आपको फिर यहाँ पर सबमिट कर देना है। तो यहाँ पर अभी तक हमारा रजिस्ट्रेशन का जो प्रोसेस है वो कंप्लीट हुआ है और इसके बाद आपको क्या कुछ करना होगा वो सारी अपडेट्स मैं अपने व्हाट्सएप ग्रुप पे देने वाला हूँ। तो आपको क्या करना है कि आपको हमारे व्हाट्सएप ग्रुप पे ज्वाइन हो जाना है और व्हाट्सएप ग्रुप का जो लिंक है वो मैंने आपको डिस्क्रिप्शन पे दिया हुआ है, ठीक है। तो वहाँ से आप वहाँ पर ज्वाइन हो सकते हो। और यहाँ पर 24 से 48 घंटे तक आपको एक ईमेल आ जाएगा, एक कंफर्मेशन ईमेल आ जाएगा कि आपका जो रजिस्ट्रेशन है वो कंफर्म हो चुका है, ठीक है। और अगर आपको अपने ईमेल पे ना मिले तो आप यहाँ पर स्पैम और प्रमोशंस के फोल्डर पे भी चेक करें, वहाँ पर आपको मिल जाएगा, ठीक है। और अगर आपको इससे रिलेटेड कोई भी प्रॉब्लम हो तो आप प्लीज़ कमेंट्स पे ड्रॉप करें। तब तक के लिए गुड बाय।